जानने की हम आज कोशिश करते हैं जो डिली यूज होते हैं अपने गरों में ओके सो लेट स्टार्ट एठीक बाला खाना या हम इसको चुबार अभी कहते हैं उपर वाले जो चत होते हैं उसके नीचा हिसे जो लास्ट किसी भी गर के ठाप पर होते हैं इस्ट्रे राकदान इश कहते हैं राक को बैसन बैसन जिसमें हद दोए जा सकते हैं या फेस को वाश करते हैं ब्लैंकेट कंबल बोल्ट चटखनी और बोल्ट भी कहते हैं इसको नीचार्पेट खालीन शांदलीर फानोस बड़ डिकुरेटिड बलब होते हैं सेहन या गर के सेहन में जो मैन हाल होता है उसमें लगे होते हैं शांदलीर कपड़ अलमारी कर्टेन पर्दा कुशन गदी तक्या या मुस्तनद असनद इसको कहते हैं डॉर्मेट दर्वाजे की चठाई जिस पर पाउं को रगड़ा जाता है सफाई के लिए फार्टलेनेस यू आ लोठा हैंड मिल हाथ की चक्की मिरर आइना प्रॉक कॉंटी इस पर कफिल लटकाय जा सकते हैं सीजर केंची स्लावर वेज गुल्दान पिसल एंड मॉर्टर दोरी इंटन्डा सरस्नक कोई चीज पीसा जाता है अक्सर चटनी बनाने के लिए या कोई भी चीज को पिसवाने के लिए ग्रेंट करने के लिए यूज होता है पिसल एंड मॉर्टर फिल्ट रजाई क्रेडल जोला चोटे बच्छों के लिए होता है कुम कंगी स्टेर्ज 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 बात्रूम वसल्खाना वरांदा वरांदा बात्रूम प्रेंट बीशतर बेट शीट चादर बेट के उपर जो चादर बेजाथा है अल्ट काट बेट शीट रजाए अल्ट काट बेट शीट नीडल जो नीडल के साथ ये कोई मशीन से लाई के लिए योज़ता है, बुबिन, नल्की, स्पाउट, परनाला, कोट्यार्ड, सेहन, ड्रेन, नाली, वेंटिलेटर, रुशन्दान, परिशोल, देहलीज, गर की देहलीज, करके कहा जाता है कि गर की देहलीज पर पाउं रखना, दे मैन इंटरेंज जो गेट होता है उसकी, उसकी, लेटिस, जाली, रेलिंग, जंगला, सेडियों के साथ जो साइट पर लगता है, इस कार्ड रेलिंग, जंगला, साइट वाला जंगला, सेलिंग, चत, सेलिंग कहते हैं, चत के नीचे वाले हैसे को जो अंदर डिकॉरेटड होता है, lower, अक सर सीलिंग करिया जाता है, अंदर वाले साइट को रूफ चट, रूफ भी चट को कहते हैं लेकिन बाहर वाले साइट को उपर पूर जो सिलेब होता है तिस कार्ट फर्म उट साइट diplomically इसको चट कहते हैं और जो सेलिंग था वो उसके अंदर वाले हिसे कुछे थे, इसमें हम डिकुरेट चुन करते या गर्मी से बचने की लिए उसमें सेलिंग किया जाता है, so that's called selling. Shelf, shelf या खाने, almारी के खाने. Wardrobe, कपड़ों की almारी. डिफरेंस जो कप बोर्ड और वार्ड रूप में हैं वार्ड रूप स्पेशल वार्ड है फार कपड़ों की अल्मारी जिसमें कपड़े लटकाए जा सकते हैं जस्ट बीम, कोड़े दान स्ट्रॉंग बॉक्स या डीड बॉक्स तजूरी अक्सर मेटल का बना होता है जिसमें पेसे और कोई जवरात वागरे रखे जा सकते हैं ये जियोलिरी के दुकान में अक्सर होते हैं अच्छा इसको सिफटी और सिफ बॉक्स भी कहते हैं तो देर डिफरेंट वार्ड जिजूरी के लिए ये स्क्राउंग बाक्स, सियर सेफ बाक्स लीड बाक्स प्रेयर मेट्ट, जینिमाज बुक शेल्फ, किताबे रकने की अल्मारी जिसमें किताबे रक्ते हैं लाइब्रेरी में या गर में कूई बीwormारी, बुक शेल्फ बॉकेट बाल्थी बसकेट टुकरी सोफा सोफा और दुमें भी सोफा कहते इसको त्रेड दागा नीडल कब अमने सी कहता है नीडल सोई एंड दागा नीडल एंड थ्रेड टिलिवीजन टिलिवीजन और्दु में या शाटकट टीवी भी कहते है इसको सेम वाड यूज़ता है फार इंगलेशन और्दु लेप टॉप लेप टॉप लेप टॉप लेप टॉप या सिंपली कंप्यूटर भी कह सकतें सेफटी पिन बॉक्सवा या मखफूज पिन ड्रील बर्मा बर्मा रिफ्रिजरेटर या इंशाट फ्रीज इसको फ्रीज भी कहते हैं जो कड़ा होता है बिलकुल सीधा जिसमें दो या तीन डूर होते हैं अक्सर डीप फ्रीजर गहरी फ्रीजर या जो नीचे होता है बॉक्से की तरह तो डीप फ्रीजर या फ्रीजर टेबल लेंप चराः सेलिंग फैन चट वाला पंका तो ये जो सेलिंग हमने पढ़ता है चट अंदर तो ये अंदर लगता है देट सकाल देट सुए इस काल सेलिंग फैन चट वाला पंका पेस्टल फैन स्टेंड वाला पंका जो बाहर कहीं भी मुक क्या जा सकता है असानी से एक जिगे से दुसरी जगा भाहर भी सेहन में लगाया जा सकता है so it's called pedestal fan table fan maze वाला पंका कोई भी मेज पर रखकर आफिस में या गर में छोटा सा पंका होता है it's called table fan bracket fan दिवार वाला पंका ये कमरे के अंदर या आफिस में कोई भी जगा में दिवार के साथ पक्का फिक्स किया जा सकता है इसको कहते है bracket fan मेटक फावडा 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 कुदाई के लिए यूज़ होता है मेट चटाई कोई भी चटाई चेर कुरसी टेबल मेज उर्दमी जाच्टल टेबल ही कहा जा सकता है दोर दर्वाजा वाशिंग मेशीन कपड़े दूने वाली मेशीन विंडो खिड़की स्कूरूड्राइवर पेचकस प्लायर्स टारे काटने के लिए या उसको बेंड करने के लिए यूज़ होता है सिकल दुरान्ती गास वाज़रा काटने के लिए इस्तमाल होता है सा आरी हैमर हतोड़ा इलारम कलाक गंटी वाली गड़ी लाक ताला की चाबी लेडर सीड़ी एक स्टेयर होता है जो कंक्रीट से बनता है उसको स्टेयर के ते और एक सीड़ी लेडर उसको के ते जो लकड़ी या कोई इस तरह की चीज़ का जिसको असानी से मौ किया जा सके एक स्टेयर से दिसरी जगह स्टेयर से भी बनता है लकड़ी से भी बनता है तो देट्स काल लेडर सीड़ी वेज गुल्दान डस्पैन दूल पैन सफाई के लिए जोते हैं डस्पैन फ्रोट बास्केट पलों की टुक्री ब्रॉम जाडो सफाई के लिए इस्तमाल होता है फ्रोटिस पैग्ड्स कपड़े लटकाने वाले कुंटिया टेप्ट नल या टून्टी टूटी भी कहते हैं उसको सेख बुरी रूप रसी पैंट ब्रॉष रंग वलब रश्ट लाइट बल्ब रुष्णी वलब बलब सिंपल बलब भी कह सकते हैं उसको हेड़ फून्स हेड़ फून्स सेमर्ड यूज़ रता है फार उर्दू फायर एक्स्टिंग्विशर आग बुजाने का आला बड़े बड़े अमारत उम्हें अक्सर लगा होता है बाहिर कोई भी अमर्जनसी की सूरत में इससे आग बुजाए जा सकता है रिस्ट वाच कलाई वाले गड़ी पहनने वाली बाथ टब नहाने वाला टब बावल कटूरा सीव चिलनी चानने के लिए उज़त है चायर या कोई भी चीज चानने के लिए कैंडल मुंबती फायर प्लेस आग की जगा बोटल बोटल पानी की बोटल या कोई भी बोटल अंब्रेला चत्री वाल क्लाप दिवार वाली गड़ी कमरों के अंदर जो दिवार के साथ लगे फिक्स किया जाता है आरं इस्त्री अ कप या प्याला प्याला इसको कहज़े प्याला तुल्या वाल्ट बट्वा पर्स शावल बिल्चा या कुदाल एयर कुलर हवा करने वाला कुलर कंड़क के लिए वाटर कुलर पानी का कुलर जिससे पानी पिया जा सकता है सूप सावन एक्स कुलहारी ड्रायर दराज जिसमें समान रखा जाता है या अक्सर काख़ वगेरा फाइल वगेरा भी रखे जा सकते हैं सो ड्रायर लकड़ी की भी बनते हैं और स्टील से भी बनते हैं डेगर हंजर मेजरिंग टेप परिमाइश कफिता टाइलेट रोल टाइलेट रोल या टीशू फेपर तार्च तार्च या बिजली हाथ से रुषनी देने वाला चार्जिंग कवी होते हैं और सेलन से भी काम करता है यह तार्च पर्ट बर्तन कोई भी बर्तन कोकिंग वर्या पर्ट्स जमाँ मेज स्टिक माचस टूथ ब्रश दान्तों का ब्रश दान्तों की सुसाई के लिए तूथ पिक तूथ पिक कहते हैं इसको दान्तों की सशाई के लिए अगर कोई चीज पस जाय काने के बाद या गोश्ट वागेरा काने के बाद सेटिलाइट डिश डिश या डिशेंटीन अभी कहते हैं इसको वेक्यूम क्लीनर गर्द सास करने की मशीन अक्सर कार्पेट को या कलीन को सास करने के लिए इसको वेक्यूम जो अंदर केंचता है गन को will better dusty ready okay that's for today thank you guys see you in next class with a new topic okay bye bye you